नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Computer Gyan Kendra चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इम्पोर्टेंट प्रश्न computer जीके से रिलेटेड। हम आपको इस चैनल के माध्यम से लगातार आ, उन सभी प्रश्नों की तैयारी करा रहे हैं जो अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो यदि आप भी आगे चल के सीपीसीटी, रेलवे, एसएससी, बैंक या पुलिस किसी भी डिपार्टमेंट में जहां पर computer रिलेटेड सिलेबस होता है और computer से रिलेटेड एग्जाम होता है तो उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए इस सीरीज को जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर आप एक बार जब वीडियोस को देखेंगे तो उसके माध्यम से आपकी तैयारी भी होती जाएगी। साथ ही साथ हम यहाँ पर लाइव सेशन भी करेंगे आपके साथ, जिसके माध्यम से आप लाइव इंटरेक्शन हमारे साथ आपका होगा और इन प्रश्नोत्तरी ये जो वीडियोस है उसमें आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपने जवाब भी आप हमको यहाँ पर लगातार दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला प्रश्न आज के क्लास में, आज के पार्ट में, इसके पहले और भी इसके सीरीज के और भाग आ चुके हैं, उन वीडियोस को भी जरूर देख लीजिएगा। पहला प्रश्न है, एक खालिस्तान लैंग्वेज लोगों की गणितीय को दर्शाती है। क्या होता है भाई गणितीय को दर्शाना? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। क्रॉस प्लेटफॉर्म प्रोग्रामिंग होती है, थ्री जी एल बिजनेस प्रोग्रामिंग होती है, इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग होती है या फंक्शनल प्रोग्रामिंग होती है। ये अलग-अलग तरीके होते हैं या बोल सकते हैं कि अलग-अलग टाइप्स ऑफ प्रोग्रामिंग होती है। तो यहां पर जो प्रश्न है इसका उत्तर होगा फंक्शनल प्रोग्रामिंग। तो यहां पर इसका आंसर है फंक्शनल प्रोग्रामिंग। इसके बाद अगला प्रश्न है, एक computer में इस्तेमाल होने वाली लैंग्वेज जो मानव की भाषाओं के समान होती है। अब मानव की भाषाओं के समान क्या होती है? पहले जैसे आपको पता है जो सबसे पहले शुरुआत में लैंग्वेज आई थी वो केवल मशीन लैंग्वेज आई थी, और आज भी computer को केवल और केवल मशीन लैंग्वेज ही समझ में आती है जो जीरो और वन की है, जिसे हम बाइनरी लैंग्वेज भी कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा और भी लैंग्वेज जैसे सोर्स कोड होता है, ऑब्जेक्ट कोड होता है, हाई लेवल लैंग्वेज होती है। तो computer में ऐसी कौन सी लैंग्वेज आई थी जो मानव की भाषा के समान थी? तो इसका उत्तर होगा high level language. High level language इसलिए क्योंकि इसमें अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग होता है और अंग्रेजी के शब्दों के माध्यम से computer को निर्देश दिए जाते हैं। ऐसे शब्द या ऐसे सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होते हैं जो मानव आसानी से समझ सकता है। ठीक है, चलिए अगला है, फॉरट्रेन का पूर्ण रूप क्या है। अब आपने देखा होगा फॉरट्रेन क्या होती है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है। बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है, उन सभी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का कुछ ना कुछ आप बोल सकते हैं फुल फॉर्म, जैसे कि कोबोल का होता है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज होता है। इसी प्रकार से फॉरट्रेन जो है इसका क्या फुल फॉर्म होगा, चार ऑप्शन यहां पर दिए गए। मैं सही जवाब आपको बताता हूं, यहां पर इसका सही उत्तर होगा फॉर्मूला ट्रांसलेशन।
फॉर्मूला ट्रांसलेशन, ये जो है फॉरट्रेन जो है यहाँ पर F O R for formula, T R A N translation, ठीक है, तो फॉर्मूला ट्रांसलेशन फॉरट्रेन लैंग्वेज का फुल फॉर्म है। अगला प्रश्न, उस त्रुटि को किस रूप में जाना जाता है जिसे कंपाइलर द्वारा ढूंढा जा सकता है? अब कंपाइलर क्या है? कंपाइलर एक ट्रांसलेटर है, ये अपन को पता है। तीन प्रकार के ट्रांसलेटर होते हैं, एक होता है आपका असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर, ठीक है। अब कंपाइलर किस प्रकार की त्रुटि या एरर, जिसको हम बोलते हैं ना कि अगर आप कोई प्रोग्रामिंग है, प्रोग्रामिंग में यदि कोई एरर है तो ये कंपाइलर जो है प्रोग्राम को सबसे पहले कंपाइल करता है और उसमें जो भी एरर्स होती हैं उन एरर्स को ढूंढता है। अब किस प्रकार की एरर है जो कंपाइलर ढूंढता है? तो चार ऑप्शन दिए गए, सिंटैक्स एरर होती है, सिमेंटिक एरर होती है, लॉजिकल एरर होती है या इंटरनल एरर होती है, ठीक है। इसका आंसर होगा सिंटैक्स एरर। क्या होगा इसका आंसर? सिंटैक्स एरर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, एक कंपाइलर हाई लेवल प्रोग्राम का लो लेवल प्रोग्राम में रूपांतरण करता है जिसे खालिस्तान कहा जाता है। अब कंपाइलर यानी कि ट्रांसलेटर जो है वो क्या कर रहा है, एक हाई लेवल प्रोग्राम है उसको वो लो लेवल प्रोग्राम में कन्वर्ट करता है। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इस प्रकार इसकी कोडिंग जो होती है ना उसको क्या बोला जाता है? चार ऑप्शन है, ऑब्जेक्ट कोड है, सोर्स कोड है, कंपाइल्ड कोड है या बीटा कोड है। तो इसका आंसर आएगा ए, ऑब्जेक्ट कोड, ठीक। इसका आंसर है कंपाइलर द्वारा हाई लेवल प्रोग्राम को लो लेवल प्रोग्राम में रूपांतरण किया जाता है जिसे ऑब्जेक्ट कोड कहा जाता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में एक कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।